कहते हैं कि साल 2016 में दो घटनाएं घटी थी एक तो आप सभी जानते हैं कि भारत में नोट बंदी हुई थी और जिसका फिरभाव भारत में सबसे जानदा देखा गया था और ये घटना थी डॉनाल्ड ट्रॉम्प का अमेरिका का राष्ठपती बनना और जो अमेरिका के लिए और दुनिया के लिए बहुत कुछ पिरभाव उसने छोड़ा है तो आज हम लोग एक घटना डॉनाल्ड ट्रॉम्प के बारे में एक सामान जानकारी देख लेंगे एक बिजनिसमेन भी है ब्यापारी भी है तो उनकी केरियर को भी देखेंगे इनका परिवारिक बेक गराउन क्या है यह अपनी निजी लाइब के कारण भी काफी चर्चा में बने रहते हैं राजनेतिक background क्या है, सिक्षा किस तरह सी हुई है इनकी, और इन से जुड़े हुए कुछ बिबाद भी हैं, उन बिबादों पर भी हम लोग बात करेंगे, और इन्हें आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनका देखी ये परिवार है, और बड़ा परिवार है, देखी य हमारी प्यारी पिथ भी है, इसमें आप देखी कि Asia में, यह हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है, यहां से आप लोग जाए उत्तरी अमेरिका में, तो सैयुक्तराज अमेरिका देखने को मिल जाएगा, यूवेसे, और मुक्रूप से उत्तरी अमेरिका में देखने को मिलेगा तो यहीं के राष्टवती की बात कराओं अगर हम लोग डॉनाल्ड ट्रम्प के पूरे नाम की बात करें कि इनका वास्तविक नाम क्या है डॉनाल्ड ट्रम्प का तो इनका पूरा नाम क्या है डॉनाल्ड जॉन ट्रम्प और इनका जनम होता है 14 जून 1946 मे अमेरिका की कुईन निवार्क में हुआ था डॉनाल्ड ट्रम्प, ट्रम्प सी फ्रेड और मर्यम एनी की चौते संतान थे इनके अन्य चार भाई बहन और हैं और ट्रम्प की पिता और दादा दादी जर्मन आपरवासियों आपरवासी भी रहे थे अगर हम लोग डॉनाल्ड ट्रम्प की सिख्षा की बात करें तो डॉनाल्ड बच्पन से ही एक उर्जाबान मोखर बच्चा था और इनके पिता उन्हें 13 साल की उम्र में नियॉर्क की मिलिटरी अकेडमी में एडमीशन करवा दिये ताकि उनके अंदर डिसेपलिन और पॉजिटिव सोच पैदा हो ट्रम्प अकादमी में अच्छा पिदर्शन किया और 1964 में अपने कॉलेज की लीडर चुने गए वे अपने कॉलेज में कई खेल की कप्तान भी रह चुके ट्रम्प पैन सेल्वीनिया विस्विध्याले की वराटन स्कूल को इस्थानानतीत करने से पहले दो साल के लिए फॉर्डम विस्विध्याले में भाग लिया इन्होंने वह अरत्सास्त में एक बिग्यान इस्थनातक के साथ 1968 में इस्थनातक उपाधी प्राप की यानि कि आप लोग कह सकते हैं कि काफी पड़े लिखे भी हैं अगर हम लोग निजी जिन्दिगी की बात करें तो डोनाल्ड ट्रम्प ने अभी तक तेन साधियां की और कुछ लोगों से साथ कुछ और के साथ इनके अफेयर की भी बाते होती रहती हैं सबसे पहले 1970 में इवाना से की इनोंने जो 1992 में तलाक हो गया था उस समय ट्रम्प की काफी आलोचना भी हुई थी और इसके बाद 1993 में तिसिद अभनेती मरला मैपल्स से साधि की और जिन से अफेयर की चर्चे काफी पहले से थे मैपल्स ने ट्रम्प के वेटे को जनम दिया जो की ट्रम्प की चौती संतान थी ये साधि भी जाना दिन तक नहीं टिक सकी और 1999 में में दोनों की वेट तलाक हो गया और इस तलाक के में ट्रम्प को दो विलियन डॉलर मला को देना पड़े थे और बाद में आप देखें 2005 में ट्रम्प ने मसूर मॉडल्स मेल निया का नोस से साधि की जो 2006 में ट्रम्प की पांच भी संतान को जनम दिया था और आप देखें कि हमारे देश में साधी की अलगी बात होती है कि एक बार अगर कोई साधी कर लेता है तो आप देखते हैं उससे किसी भी तरह से रहे उन दोनों को पूरी जिद्न की साथ रहना होता है परंपरा है हमारे यहां की लेकिन वो भी बदल रही है और मुझे ऐसा अच्छा भी लगता है कि आप देखेंगे तलाक हो गया फिर यह हो गया फिर दूसरी साधी कर ली तीसरी साधी कर ली अगर हम लोग डॉनल्ड टरम्प की बिजनेस केरियर की बात करें तो टरम्प ने अपने बिजनेस केरियर की सुरुवात अपने पिता की साथ साध्या बिजनेस की रूम में ब्रूक लिन नियुवार्क से सुरू की थी सुरू में अपने पिता की पसंदीदा मद्ध्यम बरगिये किराए के मकान में ब्रूक लिन, किरिंस और इस्टेटन तुईप की छित्पन ध्यान के अंदिट किया लेकिन पिता की इक्षा की बाद में उन्होंने 1971 में खुद का रियल इस्टेट बिजनिस की सुरुआत की जिसका नाम उन्होंने मन हट्टन रियल इस्टेट रखा था ट्रम्प ने सुरुआत से ही सकसिस की सीडिया चड़ते गए और रियल इस्टेट की मज़े हुए खिलाडी बन गए उन्होंने अपने काम की जरी दुनिया में अपनी पहचान मनाई और सबसे ज़्यादा पिसिद रहे उन्हें फिप्त एवेनियू, ट्रंप टावर, लगजरी आवासी हॉम, ट्रंप पार्क, ट्रंप पलाजा, ट्रंप पैलेस, 610 पार्क एवेनियू और ट्रंप बर्ड टा ट्रंप ने कई होटल और पिसिद इमारतों का भी निर्माण कर चुका है, जिनमें होटल पिलाजा भी सामिल है, क्या होटल पिलाजा भी सामिल है, इसके साथ ही नाई के टाउन में अपना सबसे बड़ा स्टोर ट्रंप के अधीन सुरू किया, 2008 में, जूसी ने दुनिया का सबसे बड़ा स्टोर ट्रंप टावर में ओपन किया 1977 में में ट्रंप इंटरनेशनल होटर एंट टावर ने दुनिया के लिए अपने दरवाजे खोले ट्रंप की बावन मंजिला इमारत में कई स्टोर होटल एवं आवासी निर्माण किये गये हैं या इस्थान मेट हंटन के बेस्ट साइड की चौराय एवं सेंटल पार्क पश्चिम में कोलंबस सरकल पर बना हुआ है या दुनिया के सबसे फिसिद आर्केटेक्ट फिलिप जौनसन द्वारा बनाये गया था और इस निर्माण को इउनाइटिड एश्टेट में सरवाधिक विक्रय धन एवं किराय मिलता है और टरंप नियवार्क सिटी के बहुत बड़े भाग के डवलपर भी रहे हैं सौ एकड जमीन पर कंश्टेक्शन के लिए नियवार्क पिलानिंग कमिशन द्वारा सबसे बड़ा एप्रूवल दिया गया या इस्थान हैंडसम नदी के सामने 52 से 72 इस्टीट पर बना भूभा गये जहां पर आप देखेंगे 16 इमारते हैं जिन में से 9 टरंप की हैं बाकी बेंची गई है टरंप ने टरंप पैलेस पर 25 एकड़ तठ पार्क नियवार्क सहर में 700 फुट उकेरी घाट का दान भी दिया है अगर हम लोग डॉनाल्ड टरंप के जीमन में काफी उताओ चड़ाओ भी रहें टरंप ने केबल आसमान को चुआ है और उनके जीमन में एक ऐसा समय भी आए जब उन पर रेड का बोज बढ़ गया यह बात असी के दसक्की है जब रियल इस्टेट ब्यापारप और मंदी का दौर था उस बक्त टरंप भी इस मंदी के दौर में फस गये थे लेकिन यह समय बहुत देव तक नहीं रहा और टरंप ने 1997 में अपने बिजनिस को दो विलियन डॉलर तर पहुंचाया जो कि 90-900 मिलियन डॉलर के गयरत में था अब आप देखते डौनाल्ड टरंप ने टेलीविजियन सो में भी कुछ समयता के दिखाई दिये डौनाल्ड टरंप ने 2004 में टेलीविजियन की दुनिया में NBC चैनल में एक सेलिविटी के तौर पर रियल्टी सो में दिखाई दिये जहां से उन्हें काफी जान गया जो की 10 सेलिविटी अपेंटिक के नाम से मसूर है और 2011 में उन्होंने फिर से राजनीती की तरफ रोख किया पैसीडेंट की रेस के लिए स्वयम को एक उम्मीदवार की घोसित किया था टरंप ने हमेशा पैसीडेंट बराक ओबामा के लिए बिवाद बयान दिये और उनके उनाइटिट एस्टेट के जन में या ना होने पर उनकी आलोचना के साथ ही कई पॉलिटिकल मुद्दों में उन्होंने बराक ओबामा के खिलाब बोला टरंप राजनीती में अपने कटू आलोचना के लिए जाने जाते हैं अब बात आती है इनके राजनीती केरियर की टरंप के तो टरंप ने अपने राजनीती केरियर की सुरुवात अक्टूबर 1999 में रेफॉर्म पॉलिटिकल पार्टी की जरीए 2000 के राष्टपती इलक्षन की दोड में सामिल हुए थे लेकिन बिजन्स में कुछ परेसानियों के कारण आगस्त 2000 में टरंप को वापस अपने काम की तरफ जाना पड़ा था फिर आप देखेंगे कि साल 2000 बारे में इन्होंने फेसे राजनीती की तरफ रूख किया और पैसिडेंट की रेस के लिए खुद को उम्मीदबार गोसित किया और टरंप ने हमेशा ही राष्टपती बराग उबागा को अड़े हाथ लिया तो ये भी आप लोग देखें साथ ही कई पॉलिटिकल मुद्दों पर भी उन्हें घेरा और टरंप अपनी बेबाक कटू और आलोचना के लिए जाने जाते हैं और 16 जून 2015 को टरंप ने अधिकारिक तोर पर खुद को रिपबलीकन पाइटी की तरफ से टिकेट मिलने के बाद राठपदी पद के दोड में सामिल हुए थे और यह आप देखें उन्होंने यह घोषना टरंप हाउस निवार्क से की थी उनके अपोजिट में हैलेरी किलेंटन थी इसके बाद अरबपती डॉनलर्ड टरंप ने सभी भादाओं को पार करते हुए चुनाबी मुकाबले में अनुभवी नेता हैलेंटी कुल के लेंटन को माद दी थी और इसके साथ ही वो पैंतालिस में अमेरिगा के राठपती बने थे इन्हें बहुत सारी पुरुषकार भी मिले हैं इनके कामों के लिए ये भी आप लोग देख लिए 1976 में यहुदी राष्टी स्वास्त के लिए मानाउतावादी पुरुषकारे ने दिया गया था 1983 में यहुदी राष्टी कोस द्वारा ट्री आप लाइब अवर्ड भी मिला था 1986 में एलिस आईलेंड मेडल आप ओनर पराप्त करता भी है 1991 में गोल्डन रास्प बेरी अवर्ड फाउंडेशन द्वारा वर्ष्ट सपोर्टिंग एक्टर भी मिला था ने अवर्ड 1995 में फीडम फाउंडेशन की ओर से राष्ट पती पदक मिला था 2007 में इस्टार ओन दा हॉलिवूड बॉक और फ्रेम से समानित किये गये थे 2013 में डव्लू-डव्लूई हॉल एक फडेम में सामिल किया गया था फिर आप देखे हैं 2015 में न्युजर्षी बॉकसिंग आल और प्रेम में भी सामिल किया गया था 2016 में टाइम एक्जिन द्वारे पर्सन अप दाहीयर चुना गया था 2016 में Financial Times द्वारा Person of the Year चुना गया था, 2017 में The Friends of Sion Museum से Friends of Sion अवार्ड भी मिला था, 2017 में ही आप देखें स्पोर्ट विजनेस परसल द्वारा सबसे प्रभावसाली बेक्ती भी चुने गया थे, 2018 में Atlantic City Boxing Hall और फ्रेम में सामिल किया गया था, 2018 में घायल युद्धा परियोजन पुरुसकार भी मिला था, 2019 में टाइम पतिका की दुनिया के सबसे प्रभावसाली लोगों में सूची में सामिल थे, 2019 में पिथम चरण अधिनियम पर हस्ताक्चर करने के लिए 2019 में दुईपक्ची है, निया पुरुसकार भी इन्हें दिया गया था, इनकी किताबें भी है इनकी किताबों के नाम है, जैसा कि आपको बताएं कि इनसे जुड़े हुए कुछ बिबाद भी है, इन बिबादों को भी देख लीजे, 2016 में राश्पती चुनाव के लिए पिरचार करती हुए, ट्रॉम्प ने कहा कि वह घुस्पीटियों को रोकने के लिए अमेरिका मेक मेक्सको सीमा पर एक दीबार का निर्माड करेंगे, उन्होंने यह भी कहा कि वह सहिकतराज अमेरिका में विदेसी मुसल्वानों के प्रवेश पर आस्थाई पितिवन लगाएंगे, और फरवरी 2016 में ट्रॉम्प ने पॉप फ्रैंसिस को मेक्स सरकार का महरा बताया था, ट पहले रूसी अधिकारियों और ट्रॉम्प सहयुगियों की भी संदिग संबंधों की जाच के लिए एक विसेश बकिल जाच की स्थापना भी की गई थी, फिर आप देखेंगे सेप्टमबर 2019 में एक 20 सल बिलोवर ने आरोप लगाया कि ट्रॉम्प ने यूकरेन के के लिए पिती निदी सभादवारा उन पर महावियों भी चलाया गया था और आप देखें तीन जन्मरी 2020 को ब्राइट हाउस ने ट्वीट किया कि नौडाल टरम के आधिसपसीस इरानी नेता जनरल कासिम सुलेमानी अमेर्की राजनेकों पर हमले की योजना बनाने के लिए ड्रॉन हमले में मारे गए थे और हर्ताल की खबर के बाद कॉंग्रेस के कई सदस्तों ने इस कदम की आलुचना की थी क्योंकि ड्रॉन हमले से पहले कॉंग्रेस की ये कोई मंजूरी नहीं ली गई थी अमेर्की पॉन फिलिम अवनेतरी इस्टॉर्मी डेनियल से ने आरोप लगा इनों पर कि 2006 में इनों ने ट्रम्प के साथ एक सम्मंद था जो ट्रम्प ने इंकार कर दिया था जर्वरी 2018 में ये बताया गया था कि 2016 की राश्पती चुनाओ कि ठीक पहले डेनियल को गैर प्रकटी करन समझोते कि हिस्से की रूम में ट्रम्प के बकील माइकल कोहिन ने आप देखें एक लाग तीस जाड डॉलर का भुक्तान किया था और कोहिन ने बाद में कहा कि उसने उसे अपने पैसे के साथ भुक्तान किया फरवरी 2018 में डेनियल ने कोहिन की कमपनी को NDA से रिहा होने के लिए कहा और उसे अपनी कहानी बताने की अनुवती दी थी और कोहिन के मामले में आप देखते हैं कि मामले पर चर्चा करने से रोकने के लिए एक सहिम आदेश भी प्राप्त किया था और अभी आप देखते हैं कि कोर्ट में उन्हें हाजिर भी होना पड़ा था और आप देख रहें कि चल रहा है इन पर वो भी चल रहा है और आंगे क्या होती है कारवाई ये तो आने वाला बक्त ही बताएगा तो एक आप लोग सौट वाइगराफ ही कह सकते हैं डोनाल्ड ट्रम्प की जो काफी चर्चा में भी रहते हैं और बताईए किसी के बारे में अगर बात करनी हो तो कर सकते हैं क्योंकि हम लोग जो चर्चा में रहता है उसके बारे में हम लोग देखते रहते जानते रहते हैं